मोदी मंत्रिमंडल विस्तार के बाद Janta Dal United ने शनिवार को अपनी कार्यकारिणी की बैठक बुलाई है। दावा किया जा रहा है बैठक के दौरान केंद्रीय मंत्री और JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष RCP Singh को लेकर बड़ा फैसला हो सकता है। RCP Singh के मंत्री बनने के बाद से ही पार्टी के कई वरिष्ठ नेता उनसे नाराज चल रहे हैं और ये नाराजगी RCP Singh पर भारी पड़ सकती है। तो क्यों मुश्किल में दिख रहे हैं JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष, देखिए ये रिपोर्ट।
Janta Dal United की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की शनिवार को दिल्ली में बैठक होनी है। बैठक में बिहार के सीएम nitish kumar के साथ कार्यकारिणी के सभी सदस्यों को आमंत्रित किया गया है। कोरोना संक्रमण के चलते अधिकांश सदस्य मीटिंग में वर्चुअल तरीके से जुड़ेंगे, जबकि दिल्ली में उपस्थित लोग बैठक में सीधे शामिल होंगे। संभावना जताई जा रही है कि सीएम nitish kumar बैठक में शामिल होने के लिए आज रात को दिल्ली पहुंच जाएंगे। मोदी मंत्रिमंडल विस्तार के बाद JDU कार्यकारिणी की पहली बार बैठक बुलाई गई है। JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष RCP Singh को भी मोदी कैबिनेट में जगह दी गई है, लेकिन JDU में इसे लेकर नाराजगी दिखाई दे रही है। पार्टी के नेता इस बात से नाराज हैं कि एनडीए में बीजेपी के बाद सबसे बड़ा घटक दल होने के बावजूद JDU को मंत्रिमंडल में सिर्फ एक सीट दी गई है, जबकि nitish kumar एक सीट का ऑफर पहले भी अस्वीकार कर चुके थे। इसके बाद से ही ये कयास लगाए जा रहे हैं कि पार्टी नेताओं की नाराजगी को देखते हुए RCP Singh से अध्यक्ष पद से इस्तीफा मांगा जा सकता है। RCP Singh को भी इसका एहसास हो चुका है, इसीलिए वो साफ कर चुके हैं कि यदि उनके इस्तीफे के लिए कहा जाएगा तो वो अपना इस्तीफा देने को तैयार हैं। और अब दावा किया जा रहा है कि RCP Singh पार्टी कार्यकारिणी की बैठक में अपने इस्तीफे का ऐलान कर सकते हैं। RCP Singh की जगह नए अध्यक्ष के चुनाव को लेकर भी पार्टी में अभी से चर्चाएं भी शुरू हो गई हैं। उपेंद्र कुशवाहा और ललन सिंह के नाम अध्यक्ष पद की दौड़ में सबसे आगे बताए जा रहे हैं। पार्टी कार्यकारिणी की बैठक में संगठन से जुड़े मुद्दे, सदस्यता अभियान, मौजूदा राजनीतिक मुद्दे और आगामी विधानसभा चुनाव पर चर्चा की जाएगी। इस दौरान सीएम nitish kumar के अलावा केंद्रीय इस्पात मंत्री और पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष RCP Singh, सभी सांसद, सभी राज्यों के प्रदेश अध्यक्ष और कार्यकारिणी के सभी सदस्य हिस्सा लेंगे। db live ki report.